तो चलिए आइए अब हम लोग करते हैं LESSON 54। यहाँ पे हम लोग देखेंगे यूज़ ऑफ मे, परमिशन कैसे लिया जाता है, अनुमति सूचक वाक्य। जब आप किसी से परमिशन लेंगे तो आप कैसे बोलेंगे, आइए वो हम लोग पढ़ते हैं। तो लुक एट द फॉलोइंग, आइए इन सेंटेंसेस को हम लोग देखते हैं और एक एक करके सीखते हैं। क्या मैं बोल सकता हूँ? May I speak. क्या वह बाहर जा सकता है? May he go out. क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? May I come in. क्या आप कृपया वहाँ जा सकते हैं? May you go there please. इन वाक्यों से अनुमति, अनुमति परमिशन मांगने का बोध होता है। अनुमति मांगने के लिए मे का प्रयोग किया जाता है। तो आइए, बहुत सारे एक्सरसाइजेज हैं, अभी एक एक करके सब सॉल्व करेंगे तो आपको काफ़ी ये अंदाज़ा हो जाएगा, आप सीख जाएंगे कि किस तरह से आपको परमिशन लेना है और मे का इस्तेमाल करना है। तो exercise 54, translate into English. क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ? May I sit here. क्या मैं आपकी कलम ले सकती हूँ? May I take your pen. आगे देखिए, क्या मैं आपकी सहायता कर सकता हूँ? May I help you. क्या मैं रेडियो खोल सकता हूँ? May I switch on the radio. क्या मैं यहाँ धूम्रपान स्मोकिंग कर सकता हूँ? May I smoke here. क्या मैं रेडियो बंद कर सकता हूँ? May I switch off the radio. Next, क्या मैं टेलीफोन का इस्तेमाल कर सकता हूँ? May I use the telephone. क्या मैं कुर्सी पर बैठ सकता हूँ? May I sit on the chair. क्या मैं बस से यात्रा कर सकता हूँ? May I travel by bus. क्या मैं अंग्रेजी बोल सकता हूँ? May I speak English.
क्या मैं अब घर जा सकता हूँ? May I go home now? क्या मैं यह काम कर सकता हूँ? May I do this work? क्या मैं फाटक खोल सकता हूँ? May I open the gate? क्या मैं रेडियो सुन सकता हूँ? May I listen to the radio? क्या मैं टीवी देख सकता हूँ? May I watch TV? तो इस तरह से आप मे से सेंटेंसेस बनाते हैं। आप परमिशन जब लेते हैं तो इस तरह के सेंटेंसेस आप बोलते हैं, ठीक है।